हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो देखिए आज हम क्या करने वाले हैं, तो आज हम लोग Practice Set 6.2 का Q no 2 और 3 सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। और आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि इसके पहले के हमने सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं, यानी कि Practice Set 6.1 के भी क्वेश्चंस हम सॉल्व कर चुके हैं। इसके अलावा Practice Set 6.2 का Q no 1 भी हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है जी। तो चलिए चलते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोग को कुछ बातें बता देना चाहती हूँ। तो देखो बच्चों, आप लोग ना जो भी मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिस सेट्स करवाती हूँ, अगर आपको वो चाहिए पीडीएफ के फॉर्मेट में तो आप लोग को कहाँ पर मिलेगा, एक तो हमारे ऐप में मिल जाएगा, दूसरा जो हमारा Telegram चैनल है यहाँ पर भी आप लोग को अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ से आप लोग ले सकते हैं। और ये जो ऐप है ना, इसे आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा ये हमारी ऑफिशियल इंस्टा आईडी है, आप लोग वहाँ पर भी हमको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, देरी ना करते हुए हम लोग अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये रहा आप लोगों का Q no 2। Question number 1 किया था ना, तो जैसे क्वेश्चन नंबर 1 किया था उसी प्रकार से इसको भी हम लोग सॉल्व कर लेंगे। आ जाइए देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है कि इन अ सर्कल, यानी कि सर्कल के अंदर विथ रेडियस 13 सेंटीमीटर, यानी जो आपके पास सर्कल है ना उसका रेडियस कितना है भाई, उसका रेडियस है 13 centimetre, right. Two equal chords are at a distance of 5 centimetre, यानी कि वो जो सर्कल है ना उसमें दो कोड्स हैं और दोनों कोड्स कैसे हैं, दोनों इक्वल हैं, ये बात को ध्यान में रखना, राइट। फिर उसके आगे देखो क्या लिखा हुआ है कि फ्रॉम द ये 5 centimetre from the centre find the length of the chord, यानी कि हमें क्या फाइंड करना है, तो वो जो कोड है ना उसका लेंथ हम लोगों को फाइंड करना है, ठीक। तो देखो सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर ना हम लोगों को फिगर बनाना होगा, है ना, बिना फिगर बनाए समझ नहीं आएगा कि इसमें क्या करना है। आ जाइए देखते हैं, पहले हम यहाँ पे एक सर्कल बना लेंगे, ध्यान से देखते जाओ सारी चीज समझ आएँगी। फिर उसके बाद हम इसमें दो कोड्स बनाएँगे, दोनों इक्वल कोड्स रहेंगे। आ जाइए, ये एक मैंने बना लिया, ठीक है जी। इसको थोड़ा इधर करना था, ठीक, रुको एक मिनट में फिर से बनाती हूँ। कोड यहाँ पे रखा और इधर ला करके चिपका दिया। हाँ, ये पहला कोड हो गया और ये हो गया जी दूसरा कोड, ठीक है। उसके बाद ये काफ़ी छोटा हो गया ना, एक मिनट फिर से बनाती हूँ। ये यहाँ से मैं बना देती हूँ, ये हमारा दूसरा कोड हो गया, ठीक है। अब देखो ये हो जाएगा हमारा सेंटर, समझे। ये दोनों कोड्स कैसे हैं, इक्वल कोड्स है। चलो इनके हम नाम लिख लेते हैं। इसका नाम मैं लिख देती हूँ ए बी और इसका मैंने नाम लिख दिया है बच्चे लोग पी क्यू, ठीक है। और जो सेंटर है ना उसको मैंने ओ मान लिया है, बराबर। चलो अब हम यहाँ पे देखते जाएँगे एक एक करके, जो भी क्वेश्चन में लिखा हुआ है स्टेटमेंट पढ़ते जाएँगे और यहाँ पे हम लोग सॉल्यूशन करते जाएँगे, राइट। देखो सबसे पहले तो हमने जो अज्यूम किया उसे हम लिखते हैं, यानी यहाँ पे देखो आपके क्वेश्चन में कहीं पे भी नाम नहीं दिया था कोड्स का, राइट, तो वो हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा। हम इधर क्या लिखेंगे कि let point O be the point O be the centre of the circle, ठीक है, and A B and P Q be the equal chords, right? A B and P Q be the equal chords. Equal chords का मतलब क्या है स्टूडेंट्स? इक्वल कोड्स यानी क्या, ए बी इक्वल है किसके, पी क्यू के इक्वल है, राइट। इस बात को ध्यान में रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हमने इक्वेशन नंबर वन करके लिख देंगे। चलो अभी क्वेश्चन पढ़ते हैं। इसमें क्या लिखा है कि इन अ सर्कल यानी सर्कल के अंदर रेडियस कितना है, थर्टीन सेंटीमीटर का है। तो चलो हम एक रेडियस यहाँ पर बना लेते हैं। तो ये देखो मैंने यहाँ से इसको ज्वाइन कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा बच्चे लोग, ये हमारा रेडियस हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो रेडियस कितना है, थर्टीन सेंटीमीटर। आप सोचेंगे यहीं से क्यों बनाया, यहाँ से क्यों नहीं बनाया, यहाँ से भी तो बना सकते। अरे बनाओ चलेगा, आप चाहो तो इसको भी ज्वाइन करके बना सकते हो, आपकी मर्जी, कहीं से भी हमको बस, अ, आंसर निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये थर्टीन सेंटीमीटर लिख दिया और दोनों कोड्स कैसे हैं, इक्वल हैं, वो भी मैंने बता दिया। अब यहाँ पे आगे सुनो, वो जो दोनों इक्वल कोड्स है ना, वो सेंटर से कितने सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर, डिस्टेंस पर है, तो फाइव सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है। यानी कहने का मतलब क्या है, देखो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ना स्टूडेंट्स, वो कितना होगा, फाइव सेंटीमीटर होगा। और इसका भी डिस्टेंस सेम है, दोनों का डिस्टेंस सेम टू सेम है, ये भी कितना होगा, फाइव सेंटीमीटर ही होगा। मान लीजिए यहाँ पर मैंने कोई पॉइंट ले लिया है, यहाँ पर मैंने ले लिया है जेड और यहाँ पर क्या ले लिया है स्टूडेंट, यहाँ पर मैंने वाई ले लिया है, ठीक है। ये बात समझ में आई। तो फिर हमें find the length of the chords, यानी कि ये जो दोनों कोड्स है ना, इनका लेंथ हम लोगों को फाइंड करना है। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ था कि A B which is equal to P Q, तो अगर हमने किसी भी एक कोड का लेंथ निकाल लिया तो हमें दूसरे कोड का भी मिल जाएगा, क्योंकि दोनों क्या है, इक्वल कोड्स हैं, है ना। तो चलो एक काम करते हैं, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपको दिखेगा एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, बन रहा है कि नहीं। पहले जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसे हम लिखते हैं। देखो ओ पी कितना है, ओ पी यानी क्या, पी ओ, पी ओ का लेंथ कितना है भाई, पी ओ मतलब क्या है, वो रेडियस है। तो इधर लिख भी सकते हो आप लोग, आ जाओ बताती हूँ आप लोगों को। देखो यहाँ पे हम लिख देते हैं रेडियस, रेडियस यानी क्या, पी ओ कितना दिया गया है, ये दिया है थर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, कोई बात नहीं। उसके बाद देखिएगा ओ जेड, ओ जेड कितना दिया है, ओ जेड और ये ओ वाई, ये भी मैं लिख देती हूँ, ये कितना दिया है, ये है फाइव सेंटीमीटर, ठीक। इतनी बातें आप लोग को समझ में आ गई होंगी। अब उसके बाद देखो यहाँ पर ये जो ओ जेड है ना, ओ जेड, ये क्या है बच्चों, ये परपेंडिकुलर है। बोलो जल्दी से किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, तो पी क्यू के ऊपर परपेंडिकुलर है, है ना। अच्छा यहाँ पे क्वेश्चन में कहीं पे दिया, मतलब दिया नहीं था कि ये परपेंडिकुलर है, फिर मैंने कैसे बोल दिया, तो मैंने आपको कई बार बताया है कि जो डिस्टेंस है ना वो परपेंडिकुलर ही होता है, समझे। देखो जैसे कि ये भी क्या है, यहाँ से यहाँ तक क्या है भाई, डिस्टेंस है, तो ये भी कितना होगा, नाइन्टी डिग्री का ही यहाँ पर एंगल बनेगा, यानी कि ये क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, समझे। तो इसीलिए मैंने ऐसा लिखा है। अब देखो हमने प्रॉपर्टी पढ़ी हुई है, क्या पढ़ा था हम लोगों ने कि perpendicular drawn from the centre of the circle bisects the chord, ये चीज हमने पढ़ी हुई है, राइट। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, देखिएगा उम, क्या लिखेंगे, पहले वो स्टेटमेंट लिख देते हैं कि we know that, हम लोग को पता है, पूरा स्टेटमेंट हम लिखेंगे, we know that a perpendicular A perpendicular drawn from the, drawn from the center of the circle to its chord bisects the chord, right? ये स्टेटमेंट हमने पहले से पढ़ा हुआ था, बाइसेक्ट्स द कोड। यानी कहने का मतलब क्या है, देखिए ये वाला जो लेंथ है ना, पी जेड और जेड क्यू दोनों क्या हो जाएँगे आपस में इक्वल हो जाएँगे, यानी कि दोनों क्या होंगे, हाफ होंगे। किसका हाफ होंगे, ये पी क्यू का हाफ होंगे। तो आ जाइए यहाँ पे हम लिख देते हैं P Z which is equal to क्या होगा बच्चे लोग, जेड क्यू होगा, और ये इक्वल होगा किसके, हाफ ऑफ पी क्यू, यानी पी क्यू के हाफ हो जाएँगे, राइट। अब ये जो है ना, इसको भी हम लिखते हैं इक्वेशन नंबर 2 करके, क्योंकि अभी इसकी आगे हमको जरूरत पड़ेगी, ठीक है जी। इतनी बातें समझ में आई। अब उसके बाद हम यहाँ पे ये ट्रायंगल कंसिडर कर लेते हैं। कौन सा ट्रायंगल हम कंसिडर करेंगे, दिस वन। ये क्या है, अरे <laughs> ये कहाँ जा रहा है, रुको एक मिनट, हाँ देखो ये वाला हम ट्रायंगल कंसिडर करेंगे। ये क्या है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि in right angle triangle, right angle triangle, triangle का नाम क्या है, तो इसका नाम पी जेड ओ हो जाएगा, P Z O, in triangle P Z O. इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएँगे। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर। तो हाइपोटेनियस यहाँ पर क्या है बच्चे लोग, 13 है ना। पहले हम लिखते हैं पी ओ, राइट, यही है हमारा हाइपोटेनियस। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पी ओ का स्क्वायर, ये इक्वल होगा किसके इक्वल होगा, तो P Z square plus Z O का स्क्वायर, ठीक है। चलो जी, यहाँ पे कौन सा थ्योरम लगाया, पाइथागोरस थ्योरम लगाया। तो इधर लिखना होगा हम लोगों को by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, ठीक है। हम्म, चलो अब यहाँ पे आगे देख लीजिएगा, पी ओ हमारे पास है ना, ये देखो पी ओ यहाँ पर है 13 सेंटीमीटर, तो हम इसके प्लेस पर क्या लिख देंगे स्टूडेंट, 13 लिख देंगे। उसके बाद पी जेड हम लोगों को नहीं पता, पी जेड हमें निकालना होगा, राइट। और जेड ओ कितना है, जेड ओ आप यहाँ पर देखेंगे, कहाँ पर देखेंगे, ये देखो ओ जेड, देखो ओ जेड बोलो या फिर जेड ओ बोलो, बोथ आर सेम है ना। तो ओ जेड कितना है, 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर मैंने इसके प्लेस पर क्या लिख दिया, 5, राइट। तो इधर 5 का स्क्वायर हो गया। अब 13 का स्क्वायर कितना होता है, 169 होता है, और यहाँ पर है पी जेड का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर क्या हो जाएगा बच्चे लोग, 25 हो जाएगा। चलो जी आगे देख लो, अब 25 को हम इस साइड बुला लेंगे तो 169 minus 25 which is equal to P Z का स्क्वायर, ठीक। अब माइनस करेंगे, 9 में से 5 गया तो 4 और यहाँ पर 4, ठीक है, इधर आ गया 1, which is equal to P Z का स्क्वायर। अब स्क्वायर हटाने के लिए स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा, तो देखो यहाँ पर ये रूट के अंदर आ जाएगा, राइट, और ये भी रूट के अंदर आ जाएगा पी जेड का स्क्वायर। अभी क्या है, स्क्वायर से रूट कैंसिल, और स्क्वायर रूट ऑफ 144 क्या होता है, तो आप सभी लोग जानते हो 12 होता है, यानी कि जो पी जेड है ना वो हमें कितना मिला बच्चों, 12 सेंटीमीटर मिला। अब यहाँ पर जरा देखो, पी जेड, पी जेड हमें कितना मिला, तो ये हमें मिला है <coughs> 12 सेंटीमीटर, ठीक। हमें निकालना क्या था, तो हमें कोड का लेंथ बताना था। तो अगर हमारे पास ये है तो हम इसकी मदद से ये पूरा कोड का भी लेंथ बता सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं, देखो मैंने यहाँ पे लिखा था कि perpendicular drawn from the centre of the circle to its chord bisects the chord, यानी कि this is equal to this, यानी कहने का मतलब क्या है कि ये जो पी क्यू है ना, ये क्या हो जाएगा, पी जेड का दो गुना हो जाएगा। यानी आप इस प्रकार से इसको करके लिख सकते हो। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, अब पी जेड मिला है ना हम लोगों को, तो P Z which is equal to क्या है, हाफ ऑफ पी क्यू। अब मैं 2 को इस साइड बुलाऊंगी तो यही बनेगा ना, ऐसा ही तो इक्वेशन बनेगा। तो क्या करेंगे हम लोग इस इक्वेशन में, मतलब ये इक्वेशन नंबर 2 जो है ना, इसमें हम पी जेड के वैल्यू को पुट करके पी क्यू का वैल्यू निकाल लेंगे, और पी क्यू क्या होगा, हमारा कोड होगा, राइट। कोड का ही तो लेंथ हमें फाइंड करना था। तो देखिएगा यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, फ्रॉम इक्वेशन 2। इक्वेशन 2 में देखो क्या लिखा है, कहाँ गया इक्वेशन 2, ये देखो P Z which is equal to one by two of P Q, right. अब यहाँ पर आ जाओ आप लोग, इधर देखो पी जेड का वैल्यू क्या है 12, और ये जो 2 है ना इसको मैंने इस साइड बुला लिया, इधर क्या बचा पी क्यू, मल्टीप्लाई करेंगे तो पी क्यू का लेंथ हमें कितना मिलेगा, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, यानी कि पी क्यू हमें कितना मिला बच्चे लोग, ये हमें मिला है 24 सेंटीमीटर। हाँ जी, हाँ जी कि ना जी, मिला ना 24 सेंटीमीटर। और ये पी क्यू क्या है, तो पी क्यू है हमारा कोड, राइट। हमें कोड ही तो फाइंड करना था। अब देखो हमें दोनों ही कोड्स का लेंथ बताना था, तो अगर हमें एक मिला तो दूसरा भी मिल जाएगा। कैसे मिलेगा, अरे देखो ना, यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में ही लिख दिया था कि दोनों, देखो क्वेश्चन में क्या दिया था, दोनों कोड्स क्या है, इक्वल है। तो देखिएगा यहाँ पर मैंने लिखा भी था इसको इक्वेशन नंबर 1 करके, A B which is equal to P Q, right. तो जितना पी क्यू है उतना ये भी होगा, यानी कि दोनों हो जाएंगे 24 सेंटीमीटर के। देखो ये वाला कोड भी होगा 24 सेंटीमीटर, देखिएगा ये वाला कोड भी हो जाएगा 24 सेंटीमीटर। इसके अलावा ये वाला जो कोड है ना स्टूडेंट, ये भी कितना हो जाएगा, 24 सेंटीमीटर हो जाएगा। ओके, तो चलो लास्ट में आंसर में लिख दूं, आ जाइए यहाँ पे हम लिख देते हैं, हम्म, नीचे आ जाओ, यहाँ पे हम लिख देंगे फ्रॉम 1, है ना, इक्वेशन नंबर 1 में हमने लिखा था ना, क्या लिखा था, chord A B which is equal to P Q, तो दोनों कितने सेंटीमीटर के हो जाएंगे, तो 24 सेंटीमीटर के हो जाएंगे, राइट। हमें यही बताना था, बता दिया हम लोगों ने। तो देख लो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सेकेंड कंप्लीट होता है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि length of, therefore length of chords, length of chords which is equal to 24 centimetre, right. तो देख लीजिए यहाँ पर आप लोगों का क्वेश्चन नंबर कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर सेकंड होता है कंप्लीट। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ पूरा शुरू से। पीडीएफ तो आप लोग को मिल ही जाएगी, चिंता मत करना, पीडीएफ मैं अवेलेबल करवा दूंगी ऐप के अंदर, ठीक है जी। चलिए देख लीजिए इसको, फिर हम चलते हैं आगे। पहले ये सब देख लो हाँ फटाफट से, हम्म, ठीक। चलो सेकेंड क्वेश्चन देखिए, आ जाओ।
सेकेंड नहीं थर्ड। आ जाइए, हम अब यहाँ पे बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। तो अभी तक जो भी हमने क्वेश्चन देखा क्वेश्चन नंबर वन और टू, उसमें हमें कुछ ना कुछ फाइंड करना था, लेकिन अब इसमें कुछ फाइंड नहीं करना बल्कि प्रूव करना है, ठीक है। चलो जी ये भी कर लेंगे, कोई बात नहीं। तो कैसे होगा, पहले देखो जब भी ऐसा प्रूव वाला क्वेश्चन आता है तो हमें क्या लिखना होता है, पहले गिवन लिखना होता है, फिर जाके टू प्रूव लिखना होता है, और हमें क्या लिखना होता है, अगर हम कुछ कंस्ट्रक्शन करते हैं तो वो भी हमें लिखना होता है। तो सारी चीज़ें लिखेंगे आराम आराम से, पहले हम इसको पढ़ते हैं, ठीक है। Segment PM and segment PN are congruent chords of a circle with center C. अब इसका मतलब क्या है कि हमारे पास क्या है ना स्टूडेंट, एक तो हमारे पास सर्कल है जिसमें दो कोर्ड्स हैं और दोनों कोर्ड्स कैसे हैं, तो कॉन्ग्रुएंट कोर्ड्स हैं। और एक और बात पे गौर फरमाइएगा, ये देखिए यहाँ पर क्या दिया है पीएम और यहाँ पर क्या दिया है पीएन। इसका मतलब आप समझ रहे हो जो हमारे कोड्स है ना वो सेम पॉइंट से उनकी शुरुआत हो रही है, यानी ओरिजिनेट हो रहे हैं सेम पॉइंट से। मतलब हमारा फिगर कैसा बनेगा, आज हम आप लोगों को बताती हूँ, ऐसा कुछ बनेगा। ये हमारा क्या है बच्चे लोग, सर्कल है, ठीक है। अब देखो ये हमारा सेंटर हो जाएगा, क्या होगा स्टूडेंट, ये हमारा सेंटर हो जाएगा जिसका नाम क्या है सी, आप लोग देख सकते हो ऑलरेडी यहाँ पे दिया गया है। अब दिया है पी एम और पी एन, यानी कहने का मतलब क्या है कि जो हमारा कोड रहेगा ना वो कैसा बनेगा, वो दोनों की शुरुआत ना एक ही पॉइंट से होगी। समझ लीजिए, मान लीजिए यहाँ पर मैंने ये लाइन खींचा, ये है मेरा पॉइंट पी, ठीक है। अब देखो पी से इसकी भी शुरुआत होगी, देखो ये भी एक कोड है और पी से हम एक और कोड बनाएंगे। ये कुछ अच्छा नहीं बना ना, रुको अच्छे से बनाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है ना, अब अच्छा लग रहा है। हाँ तो मैं क्या बता रही थी, देखो ये पी है, राइट, तो पी से एम, यानी कि यहाँ पर हम ले लेते हैं बच्चों एम और यहाँ पर ले लेते हैं एन, ठीक है। तो हमारा फिगर कुछ ऐसा बनेगा। देखो ये दोनों क्या है, कोड्स हैं, और दोनों कैसे कोड्स हैं स्टूडेंट, दोनों कॉन्ग्रुएंट कोड्स हैं, यानी कि ये जितना होगा ना उतना ही ये भी होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं, ये बात तो आप लोग को समझ में आ गई, फिगर मैंने बना करके आप लोग को बता दिया। देखो आगे क्या लिखा है, शो that, हमें क्या शो करना है, the ray PC is the bisector of angle N P M. अब देखो एंगल एन पी एम कहाँ पे बन रहा है, तो देखो यहाँ पर बन रहा है एन पी एम। थोड़ा मैं कलर चेंज करके आप लोग को बताती हूँ। देखो यहाँ पर एक एंगल बनेगा, इस एंगल को आप लोग क्या बोल सकते हो, angle N P M, right. तो हमें यहाँ पे ये प्रूव करना है कि ये जो रे पी सी है ना, पी सी कहाँ पर है, ये देखो रे पी सी, राइट। तो रे पी सी क्या है, एंगल बाइसेक्टर है। किसका एंगल बाइसेक्टर है, तो एंगल एन पी एम का, राइट। अब देखो आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहती हूँ, आप लोग को ये पता होना चाहिए कि एंगल बाइसेक्टर होता क्या है। तो देखो जहाँ मतलब मान लीजिए मेरे पास क्या है, एक एंगल है, ठीक है। अब इसका एंगल बाइसेक्टर क्या होगा, मान लीजिए मैंने बोला कि ये क्या है, ये इसका एंगल बाइसेक्टर है। तो एंगल बाइसेक्टर क्या करता है, किसी भी एंगल को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों आपस में क्या हो जाएंगे बच्चे लोग, इक्वल हो जाएंगे, समझे। तो देखो अगर मैंने ऐसा प्रूफ कर दिया कि ये एंगल, ध्यान से सुनना, अभी मैं छोटू वाले एंगल की बात कर रही हूँ, यानी कि बस इसकी, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, अगर मैंने इन दोनों को इक्वल ला दिया तो फिर मैं बोल सकती हूँ कि yes ray PC is the bisector of angle N P M, right.
यानी हमारा मेन काम क्या होगा, ये एंगल और ये एंगल को इक्वल लाना, इन दोनों को, ठीक है। तो चलो अभी शुरुआत कर देते हैं अपने सॉल्यूशन की। क्वेश्चन आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, गिवन लिखेंगे। गिवन में क्या लिखना होता है, वही जो दिया गया है लिख दो। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि segment P M and segment P N are equal chords. ये दोनों क्या है बच्चों, इक्वल कोड्स हैं, यानी कि P M which is equal to P N. अब इस बात को ध्यान में रखना। इसके अलावा हमें क्या प्रूव करना है, इधर हम लिखते हैं to proof, we have to prove that. क्या प्रूव करना है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि the ray P C is the bisector of angle N P M. तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि the ray P C is the bisector of bisector of angle N P M, ठीक है। रे पी सी क्या है, तो बाइसेक्टर है। किसका बाइसेक्टर है, एंगल एन पी एम का। अब देखो इसके अलावा ना हम यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन भी करेंगे। क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे, अरे ज़्यादा कुछ नहीं, बस ये हम करेंगे। क्या करेंगे, इसको और इसको जॉइंट कर देंगे। आ जाओ आप लोग को लाइन के थ्रू बताती हूँ। देखो हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ पर इसको जॉइंट कर देंगे, ठीक है, और फिर खत्म हो जा, इसको हम यहाँ से ज्वाइन कर देंगे, ठीक। अच्छा ये दोनों क्या होंगे, अरे रेडियस होंगे ना, रेडियस होंगे ये दोनों। आ जाओ, तो हमने क्या किया, ज्वाइन किया, किसको किसको, सी एम और सी एन को। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कंस्ट्रक्शन में कि join C M and C N, बराबर। चलो ये हो गया। अब यहाँ से इसका प्रूफ हम शुरू करते हैं, यहाँ से लिखेंगे प्रूफ। अब क्या करें, कैसे करें, सिंपल है। देखो हमने क्या देखा, हमने ज़्यादा कुछ नहीं देखा, आपको बता रही हूँ। आपको दो ट्रायंगल्स मिल रहे होंगे, एक तो ये वाला ट्रायंगल है, राइट, दूसरा ये वाला ट्रायंगल है। तो इन दोनों ट्रायंगल्स को ना हमें कॉन्ग्रुएंट लाना होगा। अच्छा कॉन्ग्रुएंट लाने से क्या होगा, देखो हम लोगों ने पढ़ा है कि हमारे पास दो ट्रायंगल्स हैं, अगर वो दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट है तो फिर उनके जो अदर पार्ट्स हैं, जैसे कि तीनों एंगल्स और तीनों साइड्स, वो भी क्या हो जाते हैं, आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। तो अगर मैंने ऐसा कर दिया, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट ला दिया, तो फिर ये जो दोनों एंगल्स है ना, corresponding angles, right, corresponding sides and corresponding angles congruent हो जाएंगे। अगर दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो फिर उनके corresponding sides and corresponding angle सबके सब कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वही काम करना है, पहले हम इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट लाते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इन ट्रायंगल, इस ट्रायंगल का नाम कैसे लिखोगे, तो ऐसे लिख देते हैं P M C, in triangle P M C and triangle P N C, ठीक है। अब इन दोनों ट्रायंगल्स में देखिएगा क्या क्या इक्वल है। हमने इसके लिए कई सारे साइड्स पढ़े हुए हैं, आप लोग को याद होगा एस ए एस टेस्ट, इसके अलावा S S A test, S S S test, है ना, ये सारे टेस्ट हमने पढ़े, तो उनमें से किसी एक टेस्ट का यहाँ पर यूज होगा। सबसे पहली बात, पी एम और पी एन ये दोनों आपस में क्या है बच्चों, कॉन्ग्रुएंट है। ये हमें कैसे पता चला, तो ये ऑलरेडी यहाँ पे देखो गिवन में दिया गया है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि P M Segment P M which is equal to segment कहाँ गया, पी एन, राइट। ये इसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। देखो ये कॉन्ग्रुएंट का साइन लगा देना, ये पहली बात हो गई। और ये कहाँ से हमने लिखा, ये गिवन था, ये हमने अपने मन से नहीं लिखा, बल्कि क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया गया था, ठीक है ना। कारण भी आप लोग को लिख करके बताना पड़ेगा। ओके जी, अब देखिएगा यहाँ पर ये वाला सेगमेंट और ये वाला सेगमेंट, ये भी तो आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे ना। अब इसके पीछे का कारण क्या है, तो ये दोनों क्या है, रेडियस है ना। और हमने पढ़ा है कि सर्कल के अंदर जो रेडियस है ना वो क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो देखो एम सी और एन सी ये दोनों आपस में हो जाएँगे कॉन्ग्रुएंट। वाई? Because ये है रेडियाई ऑफ द सर्कल। तो देखिए यहाँ पे हम लिख देते हैं कि सेगमेंट एन एम सी है ना, इस वाले ट्रायंगल के लिए एम सी हो जाएगा, M C is congruent to segment N C, right. इसका रीजन क्या लिखोगे बच्चों, यहाँ पे लिख दीजिएगा रेडियाई। ये दोनों क्या है, रेडियाई है, इसके लिए ऐसा होगा। तो दो तो हमने साइड्स को बता दिया है कॉन्ग्रुएंट, बचता है क्या, ये वाला साइड, तो ये भी तो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। अच्छा ये कैसे कॉन्ग्रुएंट होगा, अरे ये वाला जो साइड है पीसी, ये तो दोनों ही ट्रायंगल्स में आ रहा है, इस वाले ट्रायंगल में भी आ रहा है, इस वाले ट्रायंगल में भी आ रहा है, यानी ये भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे हम लिख देंगे कि segment PC is congruent to seg PC. Why? Reason इसका हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों कॉमन साइड है ना, ये क्या है, ये तो कॉमन साइड है। तो अब देखो बताओ यहाँ पर कौन सा टेस्ट लगेगा। देखिए ये भी एक साइड है, ये भी साइड है, ये भी साइड है, यानी कि हम बोल सकते हैं साइड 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 टेस्ट से कि ये दोनों ट्रायंगल्स आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो देखो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे कि ट्रायंगल, पहले ऐसे लिखते हैं कि by S S S test, S S S यानी कि साइड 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 टेस्ट, ये टेस्ट से हम क्या बोल सकते हैं बच्चों कि triangle P M C is congruent to triangle P N C, right. तो देखो हमने ना इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट ला दिया है, तो अगर ये दोनों ट्रायंगल्स आपस में कॉन्ग्रुएंट है तो फिर इनके जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स और जो करस्पॉन्डिंग साइड्स है वो भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे। तो देखो हमें एक्चुअली में इधर दिखाना क्या था, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इस वाले एंगल और इस वाले एंगल को हमें कॉन्ग्रुएंट लाना है, ठीक है जी। तो देखिएगा ये मतलब ये वाले ट्रायंगल में ये वाला एंगल और इस वाले ट्रायंगल में ये वाला एंगल, दोनों क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं कि नहीं, तो ये दोनों भी क्या हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हम लोग आगे क्या लिखेंगे देखते जाइएगा, फिगर आप लोगों को दिखाई दे रहा है ना। रुको मैं एक काम करती हूँ, क्या काम, ये मैं आपके सामने ही रहने देती हूँ वरना फिर वो नीचे चला जाता है ना तो गड़बड़ हो जाती है। रुको एक सेकेंड, हाँ मैं पहले इधर लाइन खींच दूँ, लाइन खींच करके इसके आगे का इधर लिख देती हूँ, ठीक है। तो देखो बच्चों यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं कि एंगल, देखो ये वाला एंगल, अभी इस वाले ट्रायंगल की मैं बात कर रही हूँ, इसमें ये वाला एंगल, अब इस एंगल का नाम कैसे लिखेंगे, M P C, triangle M P C which is congruent to, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा कौन से एंगल के, तो इस वाले एंगल के, तो एंगल एन पी सी, यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, एंगल एन पी सी। अच्छा इसका कारण आप क्या लिखोगे, तो इसका कारण हम ये लिखेंगे कि करस्पॉन्डिंग Corresponding angle of congruent triangles, यानी कि हमारे पास कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स है, इसके लिए इसके जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स है वो भी आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे। तो अगर आपने ये बता दिया यानी ये प्रूव हो गया कि पीसी क्या है, PC is the bisector of this angle. Okay, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे कि देयरफॉर, uh, सेगमेंट पीसी, यही हमें प्रूव करना था ना, रे पीसी, ठीक है, रे लिखा है तो हम रे लिख देंगे। Ray PC is the bisector of bisector of which angle, bisector of angle NPM, ठीक है, हेंस कॉमा प्रूफ, प्रूव हो गया। देखो कितना आसान था, आसान था कि नहीं। देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का सॉल्यूशन। एक मिनट पूरा मैं एक साथ ही दिखा देती हूँ, देख लो, बस ऐसे ही करना था। देखो कितना आसान है। तो टू प्रूव कंस्ट्रक्शन सब कुछ अच्छे से लिख लीजिएगा और ये फिगर भी आप लोगों को बनाना है, ठीक है। तो फाइनली आपका ये जो Practice Set 6.2 है ना बच्चों, ये होता है कंप्लीट। अब इसके आगे है Practice Set 6.3, तो उसको हम लोग सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगले वीडियो में आप लोग को देखो क्या-क्या लेकर के आना है, तो मैं यहाँ पर आपको बताऊँगी, जैसे जैसे बताऊँगी ना वैसे वैसे करते जाना। आपको लाना है कंपास, यानी कि गोला प्रकार, मतलब लंगड़ा प्रकार लेकर के आना है, ठीक है। फिर क्या लेकर के आओगे, प्रोटेक्टर, स्केल, और क्या लाओगे, पेंसिल, रबड़, सब कुछ ले लेना। और जैसे जैसे मैं आप लोग को बताते जाऊँगी वैसे वैसे आप लोग कंस्ट्रक्शन करते जाइएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में एक और नया टॉपिक सीखेंगे स्टूडेंट्स। आ जाओ आप लोग को बता देती हूँ क्या क्या सीखेंगे, जानते हो, थोड़ा सा हिंट दे देती हूँ। हम लोग ना इन सर्कल के बारे में जानेंगे और सरकम सर्कल के बारे, बारे में जानेंगे, ठीक है। तो क्या होता है नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी, राइट। चलिए ध्यान रखिएगा अपना, और नोट्स के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे सब कुछ अवेलेबल रहेगा, ठीक है। चलिए चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ध्यान रखिए अपना, बाय एवरीवन।